तो कैसे हैं आप लोग चलिए आज अमारा टॉपिक है डाई इलेक्ट्रिक्स ये डाई इलेक्ट्रिक्स चैप्टर नमबर टू इलेक्ट्रो स्टेटिक पोटेंचल एंड कैपसेटेंसे में है एक बार देखते हैं कि डाई इलेक्ट्रिक्स क्या होता है कितने तरीके का होता ह इसके पास क्या प्रापर्टीज है डाई एलेक्रिक्स क्या है डाई एलेक्रिक्स जनरली इंसुलेटर्स होते हैं क्या होते हैं इंसुलेटर्स इंसुलेटर्स कह सकते हैं या आप डाई एलेक्रिक्स को कह सकते हैं इंसुलेटर्स यानि कि जिनके पास फ्री एलेक्टरोंस बह होते हैं अगर यह पूर कंड़क्टर है यानि की थारीके से नॉन कंड़क्टर मेटीरियल्स होते हैं तो हम इनको नॉन मेटल्स भी बोल सकते हैं कि नॉन मेटल्स होते हैं डाइलेक्टरिक्स वन वर्ड में आपका इंसुलेटर या फिर पूर या फिर non-metals हम कह सकते हैं कैसे insulator होते हैं कि इन insulators को इन dielectrics को जब किसी external electric field में रख दिया जाता है तो इनके अंदर भी एक electric field induced हो जाता है ठीक है तो in which the insulators in which electric field is induced induced हो जाता है when they are placed in external electric field are called the dielectrics induced हो जाता है जैसे कि यह एक portion है जिसे मैंने अलग किया हुआ है dielectric constant के नाम से इस diagram पर भी आएंगे इसी तरह से कुछ होता है उससे पहले देखते हैं कि यहां कितने तरह के dielectrics होते हैं दो तरह के dielectrics होते हैं एक होते हैं polar dielectrics और एक होते हैं non-polar dielectrics polar dielectrics in these dielectrics the centers of positive and negative charges in each molecule are at small gap are at small gap यह जैसे कि HCL है तो HCL को अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह का structure रहता है HCL का है एक छोटा molecule है और CL काफी बड़ा होता है इसके comparison में तो जब दोनों के हम center of mass calculate करते हैं center of mass जैसे हम calculate करते थे यहाँ पर हम calculate करेंगे center of positive and negative charges अलग-अलग करते हैं आपको याद हुआ क्लास 11 में system of particles में यह formula आपने use किया था RCM center of mass location के लिए mass था वहाँ पर M1 R1 plus M2 R2 divided by M1 plus M2 and so on 2-3 charge इतने भी molecules हैं उनके लिए हम निकालते थे तो यहाँ पर अगर SCL का हम देखें तो इनके positive और negative जो होते हैं उनके center of positive negative actually में है center of mass positive negative charges क्योंकि बहुत चोटे चोटे हैं protons और electrons को हम positive और negative charge बोलते हैं बहुत चोटे हैं तो इसलिए centers of positive masses या फिर positive charges centers of negative charges negative masses यानि की electron जितने भी उसमें होंगे उनका center सबका ठीक है जब उनको calculate करते हैं तो अलग अलग जगह पे आते हैं small gap ऐसे होते हैं यह ऐसा रहेगा हलका सा oval है negative इधर हो गया positive इधर हो गया यह negative positive small gap में है negative और positive यानि कि पहले से डाइपल मुमेंट इनके पास है बहुत छोटा small gap में है इसी material को जब उठाके इस external field में रखेंगे यह external field ब्लैक वाला positive से negative direction में है यह positive से negative external electric field या इसको original electric field भी बोल सकते हैं यहाँ पर एक molecule हमने polar dielectric का यहाँ पर रखा तो हमने देखा कि यह जो positive और negative पहले एक centimeter दूर थे अब यह 3 centimeter दूर हो गए gap बढ़ गया negative plate जो है यह external electric field की negative plate ने positive को थोड़ा और खींच लिया अपकी तरफ force of attraction से और positive वाले ने negative को कीच लिया या आप बोल सकते हैं या दोनों ने force लगाया positive ने negative अपने तरफ खींचा इस negative ने negative को रिपेल किया इसी तरह positive को यह वाली positive black positive ने blue positive को रिपेल किया और black negative ने blue positive को अपने तरफ खींचा यानि कि जतने दूर पहले तो उससे ज्यादा gap में अभी हो गए तो इस तरह का electric field एक induced हो गया इस molecule के अंदर या आप कह सकते हैं कि electric field बढ़ गया उसमें हाला कि है बहुत कम ठीक तो इस तरह के जो dielectrics होते हैं इनको बोलते हैं polar dielectrics ठीक है तो note में आप इसको note कर लेंगे एक पॉल मुमेंट बढ़ रहा है gap बढ़ रहा है टूल की वैल्यू बढ़ रहे है चार्ज तो वहीं है positive negative है उतने positive negative जो भी molecules आप ले रहे है एटम्स ले रहे हैं उसमें नंबर तो बढ़ेगा घटेगा नहीं gap बढ़ रहा है gap क्योंकि बढ़ रहा है और डाइपल मुमेंट का फॉर्मुला आप जानते हैं पी इस इक्वल टू क्यू एल तो उसमें से क्यू इंटू टू टू एल को हम गैप बनाते थे पॉजिटिव निगेटिव के बीच में यह gap क्योंकि यह gap बढ़ रहा है इसलिए डाइपोल मुमेंट इंक्रीज हो रहा है उसी बात को यहां पर दिखाया गया है वेन दीज जा इलेक्ट्रिक सार प्लेज इन एक्सर्णल इलेक्ट्रिक फील्ड एन दियर डाइपोल मुमे बढ़ गया डाइलेक्ट्रिक पॉलराइजेशन ओके एक्जामपल कौन कौन से हैं एक्जामपल से हैं वाटर अमोनियम कार्बोनेट इथाईल अलकोहल ऐसे बहुत सारे आप खहेंगे कि वाटर तो इंसुलेटर की कैटेगरी में नहीं आता डाइलेक्ट्रिक इंसुलेटर पूर कंड़क्टर नॉन मेटल से वाटर यस एक्जेक्टली ऐसा होता है लेकिन वाटर के पास जो पॉलेरिटी होती है जैसे एस टू है वाटर इस टू ओ तो उसमें दो एच और ऑक्सीजन के बीच में एंगल होता है कुछ इस तरह की शेप होती है ऐसा नहीं होता जैसे सियोटू में होता है सियोटू में क्या होता है कारबन बीच में रहता है ऑक्सीजन दरूदर रहती है यहां इस तरह का रहता है तो पहले से अलग अलग सेंटर रहते हैं इनके जैसे वाटर को आप किसी एलेक्टरिक फील्ड में रखेंगे बीच में तो उसकी जो पॉलेरि को प्राइट आफ़ा जाते हैं नोन पोलरन पोलर डाइलेक्टिक्स में क्या होगा नॉन पोलर नॉन पौलर मतलब उन्में कुई प्लाइरिटी नहीं होगी या ना के परावर पॉलयरिटी होगी ठिक है तो डेफिनिशन क्या बनेगी उन नॉन नॉन पोलर डाइलेक्रिक्स को जब हम किसी एलेक्टरिक फिल्ड में रखेंगे ऐसे किसी एलेक्रिक फिल्ड में रखेंगे तो होते कौन से नॉन पोलर डाइलेक्रिक्स in which the centers of positive and negative charges positive negative charges in each molecule are at the same place almost एक ही जगा पर होते हैं जैसे hydrogen के atom nitrogen oxygen इसमें क्या होगा यह दोनों hydrogen बहुत क close होते हैं दूसरे के तो इनके positive और negative charges के जब center of mass हम calculate करते हैं center of positive charges या center of negative charges जब calculate करते हैं तो यह एक ही जगा पर almost आ जाते हैं इनके centers क्योंकि एक ही जगा पर हैं इसका मतलब है कि इनके पास डाइपोल मुमेंट है positive भी वही है नेगेटिव भी वही है यानिकी डाइपोल मुमेंट कैसा है उससमें 0 है फिर हमने इन नॉन पोलर को external electric field में रखके देखा तब क्या हुआ तब भी कुछ फरक नहीं था जैसे ही external electric field में गया होना क्या चाहिए था positive थोड़ा उधर हो जाना चाहिए था और negative विदर आजाना चाहिए था इसके positive को यह वाला positive विदर भीजने की कोशिश करता लेकिन यह नहीं गया वहीं का वहीं ही रह गया या फिर बहुत ही ना के बराबर यह सग्रिगेट electric field is induced induced होता है अब यहां तो होगा नहीं तो हम कह सकते हैं कि ना के बराबर induced होता है almost zero ही रह जाता है तो यह होते हैं non polar dialectics polar में dipole moment बढ़ता है non polar में कुछ नहीं होता okay negligible chain से बढ़ता है gradually बढ़ता है बहुत छोटा सा amount में बढ़ता है ना के बराबर यह तो उसके बढ़े बढ़ते हैं उसके बाद एक topic है die electric constant को देखते हैं क्या है die electric constant में क्या होगा die electric constant को आपने पहले भी सुना हुआ है कहा कहा सुना है first chapter में आपने सुना है die electric constant या इसका एक और नाम वहाँ पर हमने देखा था permittivity of medium जाद है relative permittivity था chapter number one chapter one में यह आया था die electric constant वहाँ पर था force के terms में था force column force था कौन कौन सा medium के लिए air के लिए air के लिए ज्यादा था medium के लिए कमाया था दो चार्जिस के लिए दो चार्ज थे q1 q2 और उनके बीच में गैप था आर एक बार इस सिस्टम को हमने free space यानि air के लिए रखा था और एक बार medium इनके बीच में कोई दूसरा free space से दूसरा कोई medium रखके देखा था कि फोर्स की वैल्यू कम हो गई उनका जब रेशियो निकाला तो यह आया था चैप्टर नमबर वन में इसके बिहाब पर डेफिनेशन बनाई थी और एक रिलेटिव पर मेटिविटी के टर्मस में देखा था कि के और रिलेटिव पर मीटिविटी दोनों यहीं की बाते होती हैं एक यह था उसके बाद चैप्टर नमबर टू के चैप्टर नमबर टू में दो बार आ गया हमारे पस एक बार कैपे सिटेंस के टमस में आ गया Capacitance for medium and air between the plates of capacitor Recent आपने पढ़ा है तो इसमें air वाली condition में जो capacitance है वो कम है और medium के case में capacitance बढ़ जाता है यानि dielectric fill करने से capacitance बढ़ता है Capacitance के case में ये वाला था और अब जो आया है वो dielectric के terms में है तो देखे क्या है इसमें कुछ नहीं है dielectric constant में ये ratio है हर बार आप देख रहे है के की value हर जगा से आपको के की value के बारे में पता चलता है कि के की value हमेशा 1 से बढ़ी होती है 1 से बढ़ी होती कैसे कह सकते है क्योंकि हमने observe किया है यहाँ पर column force कम हो जाता है column force जब कम होता है तो कम होने की condition में 1 by 4 by epsilon not के रैसी प्रोकल में रहता है अगर यह value कम force की value कम होती है इसका मतलब के value high है q1 q2 by r square तो इसको 1 से बढ़ा ही होना पड़ेगा अगर force किसी और medium में कम हुआ है तो अगर k की value 1 से छोटी आपने 1 by 2 ले लिया तो वो 2 गूम के चला जाएगा उपर और force को कर देगा double पहले से यानि कि force उस case में बढ़ जाएगा तो हमारी theory हमारी hypothesis जो अब तक चली आ रही है वो fail हो जाएगी अभी तक हमें पता है कि force की value सिर्फ free space में सबसे ज़्यादा होती है दो stationary point charge जिसके लिए जो एक फर्मिल से ज़्यादा gap में होते हैं ओके अच्छा आगे देखते हैं capacity case में अभी study case पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे dielectric constant में यहां आ जाते हैं तो यह है external electric field eo original electric field external electric field जो black वाला है positive negative right to left sorry left to right applicable है white board के उपर left से right में उधर से इधर की तरफ फिर यह dielectric हमने बीच में रख दिया जैसे यह dielectric हमने बीच में डाला कोई भी dielectric रख दिया यहां पर हमने उस dielectric के negative को यह वाली positive plate अपनी तरफ खींच रही है और negative positive को अपनी तरफ खींच रही है ठीक जब ऐसा हुआ तो हमने देखा कि blue वाले positive negative काफी gap में आ गए है यानि कि यहां पर electric field generate हुआ है EI जिसका direction कैसा है positive से negative electric direction कैसा होता है positive से negative higher potential to lower potential high charge to low charge तो यह right से left में applicable है arrow से दिखाया हुआ है तो reduced कितना बचा इस region के अंदर इस region में जो electric field रहे गया है वो electric field इतना है इस पूरे region के अंदर पहले कितना था EO था EI और develop होगे opposite direction में तो जो अब बचा है वो है EO minus EI यानि कि यह बचा हुआ है अब यह काम कर रहा है नमबर में देख लीजे suppose यह है 10 newton पर कुलाओ और यह वाला जो है यह है 5 newton पर कुलाओ चलिए 4 ले ले लेते हैं 4 newton पर कुलाओ तो reduced होके कितना बचेगा 10 minus 4, 6 newton पर कुलाओ अलग-अलग medium की condition में अलग-अलग hope डाइलेक्टरिक की condition में तो definition क्या बनाई है हमने यह रेशियो है original electric field external electric field to the reduced electric field reduced electric field तो the ratio of external electric field to reduce electric field is called the dielectric constant एक नहीं definition आई same value हमें उस medium के लिए मिली तो EO original electric field या फिर external electric field divided by reduce EO minus EI यहां से ही पता चल गया यह की value 1 से बढ़ी है अगर इस dielectric की जगा पर हम एक conductor यूज कर लेते हैं conductor तो अगर conductor यूज कर लेंगे यहां पर तो conductor के पास तो बहुत सारे free electrons होते हैं conductor अगर आपने यूज किया तो जितने positive यह हैं उतने ही negative यह conductor में आ जाते हैं इसके पास बहुत सारे electrons हैं एक दो तीन चपा छे तो यहां पर इकटे हो गए करोड़ों है इनके पास तो उतने ही induction से positive यहां पर हो गए induction कह लिजी रिपल्शन कह लिजी attraction कह लिजी कुछ भी कह सकते हैं सब चीज हो रही है positive से positive repel हो रहा है negative से positive attract भी हो रहा है और induction भी आप कह सकते हैं बार को कि यह वाली edge पर negative आ रहा है तो दूसरे edge पर positive हो रहा है ठीक है तीनों ही तरह से आप कह सकते हैं ओके फिलाल हमारा उससे मतलब नहीं हमारा उस मतलब यह है कि जितना electric field बाहर है जिसमें die electric हमने conductor रखा die electric की जगा conductor को रख लिया तो उसमें उतने ही polarity आ गई अपोजिट डियारेक्शन में positive से negative की तरफ इस conductor में applicable हो गया उतना ही आ गया 10 newton पर कुलाम लेकिन opposite direction में आ गया तो अब net electric field कितना हो जाएगा 10 minus 10 0 newton पर कुलाम का net electric field हो जाएगा तो इसलिए note में दिखा दिया है कि अगर conductor को die electric के तरह use कर लेते हैं तो उस case में e induced e original के बराबर हो जाता है अगर ऐसा होगा formula में value put करेंगे put करते ही यह value हो जाएगी 0 e naught by 0 eo by 0 यह हो जाएगा आपका infinity 1 by 0 is infinity infinity is eo multiply होके infinity के एकी value उस case में आ जाएगी infinity तो यह है die electrics polar die electrics, non polar die electrics and the importance of die electrics और die electric constant की इतनी सारी definition एक, दो और तीसरी यह मिली आपको और एक यह relative permiti से भी related है बस यह है that is all about the die electrics die electrics and die electric polarization तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको सारी बाता समझ में आ गई है मिलते हैं अपने next वीडियो में you keep practicing तब तक के लिए बाई बाई